नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Vivo iQoo Z3 5G vs Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो iQoo Z3 5G में 6.45 इंच जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। विड्थ की बात करें तो iQoo Z3 5G में 2.96 इंच जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 3 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो iQoo Z3 5G में 0.33 इंच जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो iQoo Z3 5G में 185.5 ग्राम्स जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 202 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि iQoo Z3 5G से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो iQoo Z3 5G में IPS LCD जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो iQoo Z3 5G में 6.58 इंचेस जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 6.67 इंचेस मिलती है। Display resolution iQoo Z3 5G में 1080 by 2408 और Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 1080 by 2400 मिलता है। Screen to body ratio iQoo Z3 5G में 84.7% जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 86.01% मिलता है। बात करें PPI density की तो iQoo Z3 5G में 401 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 395 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो iQoo Z3 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और Redmi Note 11 Pro Plus 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो iQoo Z3 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Redmi Note 11 Pro Plus 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो iQoo Z3 5G में Adreno 620 जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में Adreno 619 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो iQoo Z3 5G में Qualcomm Snapdragon 768G और Redmi Note 11 Pro Plus 5G में Qualcomm Snapdragon 695 मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 3 वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही 6 GB, 8 GB, 8 GB की रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही 3 वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही 128 GB, 128 GB, 256 GB की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू 1 टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V11 देखने को मिलती है। बैटरी iQoo Z3 5G में 4400 mAh जबकि Redmi Note 11 Pro Plus 5G में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही 3 कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो iQoo Z3 5G में 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 19,990 rupees, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 18,990 rupees, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 20,990 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Redmi Note 11 Pro Plus 5G की तो उसमें 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 20,999 rupees, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 22,999 rupees, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 24,999 रुपीस में मिलते हैं।
दोस्तों, अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की। तो Vivo iQoo Z3 5G में 6 फ़ायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus 5G की तो उसमें 8 फ़ायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में Redmi Note 11 Pro Plus 5G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme X3 Super Zoom Edition है, दूसरा Realme GT Neo है, तीसरा OnePlus 9RT है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Oppo A16K है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।